आज फिर एक नए चप्टेर को लेके मैं आया हूं मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद भी आ रहा होगा लाइक भी कर रहे होंगे और सब्सक्राइब कर रहे होंगे और सेर भी करेंगे कल मैं पढ़ाया था क्लासरीकिसद आप डिजाएग प्ला कि फंचाइग फंचाइग जो सुरू में स्टा fight पता है सब्सक्राइब से बिलीकिश्ण जुब करते हैं इंह drawer यू और ने चिंडेक सरूभात ओध एक डिसम ज्विदनाइन और जू इडिकार्म में पाड़क है यह पूरा फंगस का डिटेल पूरा इस्टेक्चर या करेक्टर ही आपको लिखना वगता है क्योंकि जो फंगस है फंजाई है उसको हम कहां जुच करते हैं कि अगर हम फंजाई को वहां प्रतिन करते हैं चैनी पीपनों इस्टेटी आप फंजाई इस्माना एज माइकोलाजी में अध्यन करते हैं तो उसका यह फंजाई क्या है यूकरियाटिक है all word can be seen , मिनी भी सतंसार में फंगस को देखते होंगे, सुनते होंगे, सब क्या होते है फंगस यू करियाद क्रियाजिक होता है उसके बाद शता है पिल्मा क्लोरोफील eli as चाहिए, तो उससे कहते है एक क्लोरोफीलwynlines any फिर नेस्ट है हेट्रोट्राफिक होते हैं अपना भूजन दुसरे को उपर से लगते हैं इस रेस को हेट्रोट्राफिक बलते हैं कि अपना भूजन ने बना नहीं सकते हैं क्लोरोफिल नहीं पायदा इसलिए नहीं बना सकते हैं आर्निजं घेनरली रिप्रडूइड असेञ्ट और रिप्रोडाक्शन तरस करते हैं यह पुरूडाक्शन होता है किसी सप्टूजें मिट्रों जिन वाल ये सेट्वाली पूरक्शन ही होता है फिलामेंट थे इंगा जो स्टुक्चर समयध मुदे विस्ट कर रिए सिटर विसमें पर लिकमि 100 रेखे बनालप तो मैं बंदकोल और सवब्वासिंट तमने कहले सबिए सब्सक्राइब बनी होती है इसके अलावा जितने भी फंगस की बनी होती है अपजर्बेटी न्यूट्रियसन यह भोजन दुसरे से अपजार करता है अपना बनाता नहीं किसी को पर डिपेंट रहता है उससे भोजन अपना लेता रहता है इसलिए अपजर्बेटी न्यूट्रियसन से बोलते हैं है स्टुडिया के जारा भोजन एपजार करता रहता है तो आपका एक कम्प्लेट डिफिनिशन की फंजाई आर्यूकरियाटिक एक्लोरोफिलस हेट्रोट्रॉफिक और इनिजन हमें कर सारोव्यापत है अगर कंड deniswar का वास है तो इता है ये वह ब्री काफिवह काश्मीड में हर सब्सक्राइब करते हैं तो इसा प्रोफाइट और पारासाइट दोनों के रूप में आवास करते हैं है अट्रोट्राफिक होते हैं आप चर्पेटी होते हैं अपना प्रोफाइब क्या करते हैं और सोसनड करते हैं इसलिए के सेलवाल और कायटिन की बनी होती हैं बनी होती है। तो मासिटीज को छोड़ दिया जाए। तो मासिटीज के लगावावा जितनी भी इसलिए इनकी अउस्था होती है नेस्ट नेक्ट रेट्वियल स्टेट्स नुप्लप्र क्यों भी रिखने लेकिन इनकी अवस्था नोटि है नेस्ट अट्सेश्वल डील प्रोड़क्षण कर सकते हैं एसवालिक्षण कर सकते हैं कुछ फंगस एसे ऐसे न अबने इतने हैं उनको रद्धि-टोगरी भी कहा जाता है क्यांकि जिस फंगस क्या पहचान नहों कि सब्सक्राइद आलेजी बाद में फंगस क्या सब्सक्राइद पहुत ने नियुक्त सेल पदल लियुक्षा सरह सकते हैं तो फ्पर्क या सब्सक्राइब कंप्लेक्स होती है कठिन होती है आप पूरे अंसार भर में प्रिजेंड की थाउजन सु वन लॉप्टिफ पायाते हैं कि इसमें हमको अंदर न्युदं हम लोग बड़ा पड़ते होंगे दोचार दुज पजीस पचास पड़ते होंगे वर्ड में विश्वे में पूरे फंगस की संख्या एक मान के चाहता है कि यह ती थाउजन से उपर वन लाक के लमसम में होंगी अब जिदरी भी सब्डियूजन है इसे आपने देखा आप सब्डियूजन कि इसे मालीजी आपका पहला सब्डियूजन मैस्टिगो माइकोटीना दूसरा क्या होता है जाइगो माइकोटीना होता है और तिसरा क्या होता है इसको माइकोटीना और पाजमा क्या होता है डिट्रो मैकोटीना इसको हम लोग एक लाइन में पढ़ाते हैं मैस्टीगो मैकोटीना के पाद फिर जाइगो आता है इसको आता है इसके लिए फर्मूला वाल जी हमने फर्मूला बना जैसे मैस्टीगो मैकोटीना से बहुत और दिप्रो माइगोटिना से देर यह आहिए हून आपको नहीं भूलेगा सिस्टम से आप पचा सकते हैं कि मैडम जाएंगी आज भूट देर मैज से माइडम से मतलब मैस्टी आपको माइगो पूटिना और आज से यह मतनलों एको माइको टीना एक चोटा श्राइंट मनदाटनेगे पढ़ते हैं तो उसते विच्छे उन्द पूरे फंगस को बड़ा गया है पाउच सब्सक्राइब माईकोतिना जालिओ माइकोटीना एसको माईकोटिना बैसल यो माईकोटिना लेट राइंड लिक्षा हुआ है रिखा रिखा हुआ है इकुनामिक इंपरिटेंड पूरे फंगस का आफिर कुछ रूहत्र हो का इस्वाय जगत में याचराचर जगत में इतनी भी आजनीजम है इसको हम Microsoft से देख सकते हैं, तो इनका कुछ लाप भी होगा, कुछ हानी भी होगी, क्योंकि इस अंसार में इतनी भी हैं, कहीं कहीं पाश्टी होगी, कहीं कहीं निगेटी होगी, तो उससे रहा है economic important आप फंगस हमारे जीवन में, फंगस या क्या योगदान है, उस योगदान को हम दो दरीके से यूज़ करते हैं, फर्स्ट है, डिटेल्स टू पार्ट, फर्स्ट है beneficial effect आप फंगस होते हैं, तो फर्स्ट आपका अगर यूज़ करते हैं, beneficial effect आप फंगस का सबसे बड़ा योगदान होता है, उसके बीना जीवन चल भी नहीं सकता है, complete नहीं चल सकता ह जैसे माली जी आपका first step में आता है, फंगस को हम भोजन के रूप में प्रयोग करते हैं, चानते हैं किसको रूज करते हैं, मस्रूम, सदियों से लोग मस्रूम को खाते हैं, जिसे गवाँ में हम लोग को गुर्म होता के नाम से जानते हैं, तो आए जे फूडस है, इसमें स नाम नाम से फूडस और भूम को खाते हैं, आए जैसे आपने सुराओ सुनाम खाता हैं , जैसे आपने सुनाओगा, लागिन माइकोरया घगन प्रयता है,redit में शरूचना से बियुक्ता है, डिक भूम करते हैं लाइकन में यल्गी प्लस लाइकन माइक्राइजा जहां पायाता है वहां के जो मिट्टी होती है या और सब उसको गला देता है जिसे प्लांट को भुज़ लेने हम क्या होती है असानी होती है और नेस्ट है फंजाई आर यूजड फार इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन सबसे बड़ा प्रोडक्शन होता है आल वर्ड में जितनी भी इंडस्ट्री बठायाती है बीना फंगस के उसका कान वीज़े से एक सपोर्ट आपको कलरसं करना हो कलर करना होता है जूता से लेके चपल से लेके कपड़े से लेके सब कुछ कलर में अगर फंगस नडबलब करे तो अगर अगर फिर जलेवी बनाता है जैसे चाहता है उसको वहीं पर तोड़ देता है अगर कभी आप तत्कान में देखो फिवों कि आप जली बनाए कभी नहीं बनेगा क्योंकि इसमें फंगस डव्लब्लक नहीं हो पाते हैं अब नेस्ट आए मेडसीन बनाने में हो सकता है आपको पार्ट ना दिखाई देलेंगे आप आप नोट कर लिए यूजड मेडसीन बनाने में बहुत बड़ा यूगदान फंगस जैसे आपनाम सुनाओगा पैंसिलिन पैंसिलियम नोटेसम से बना जाता है जिसको लेंडर फ्लेविंग साम ने 1928 से बनाया था और उससे दवाबंती आसल बहुत सारे मेडसीन ऐसे आ गए हैं जो एंटीबाइटिक रूप में फंगस के दोरा त्यार की जाते हैं नेश्ट रफगाई यार यूज बायक कंट्रोल आप पैस्ट अंडी और बहुत सारे फंगस ऐसे हैं जो हमारे लिए बायक कंट्रूल करते बहुत सारे ट्राइकोडर्मा इसके अलागा बहुत सारे बावजन्टेंट जो फंगस के दोरा तयार की आते हैं नेश्ट है लाइटिंग फंजाई कुछ ऐसे फंजाई हैं जो लाइटिंग यतने भी आप झालर देखते हैं कि बहुत बड़े बड़े ज्ञालरों में सब क्य करते हैं लाल पीले हरे कई रूमें कनोट होता फंगस न रहे तो लाइट टिंग कनवर्ट ही नहीं पावे नेस्ट अब तरस के शेत्र में साध अगर फंगस नहीं होता तो प्लांट पथा लिए भाग भी नहीं होता हम आप नहीं इसका बहुत बड़ा योगदान है हमारे ला बहुत सारे फंगस हैं जो हमारे प्लांटों में प्लीमें रोगूता परण बने में युद्र और अगर्ट करती हैं जैसे किसां में नुकसान इस तरह इनमल में उसी तरह रोग उत्पन करते हैं नेस्ट है वाले जाब फूट सब्से जदा हमारे खाद बदारतों को फंगस नुकसान कर देते हैं खाना बना दीए दोबार के बाद या 24 गंटे बारा गंटे के बाद खाना बासी हो गया तो उसमें फंगस नहीं अब का युगदान से नुकसान होता है इसलिए ज्यदा नुकसान दिखा देता है तो बच्चों लोगों आज देखा कि डिप्रिशन आप फंगस करेक्टर आप फंगस ताइप दिविजन आप फंगस कितने सब प्रिविजन पाटा गया है उसके बाद एक उनामिक इंपॉर्टेंट आप फंजाई यह सब बहुत इंपॉर्टेंट कोस्चन आज के लिए है आज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहा है थेंक्यू मुझे अप पूरे रूप से अब इसको आप लोग पढ़ेंगे ज्यान को बपना पढ़ाएंगे शेयर करेंगे लाइक करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे थेंक्यू